बाबू ने 25 सो रुपए में एक अलमारी खरी दी और इसे 35 सो रुपए में बेच दिया हानी अत्वालाब प्रतिशत ग्याद करें देखे पहले तो ये सब धटाई दें आप देखे पूशा कोशन में लेकिन आपको समझ में आगी बात कि हानी की कंडिशन तो है ही नहीं हानी की कंडिशन तो ही नहीं तो देखे बात क्या होती है तो इन टर्म्स को हम समझ लेते हैं सबसे पहले हम एक चीज़ समझ लेते हैं कि क्रेमूल क्या होता है फिर हम समझ लेते हैं कि बिक्रेमूल क्या होता है फिर हम समझ लेते हैं कि बिक्रेमूल क्या होता है फिर हम इसके बास समझ लेते हैं कि लाव क्या होता है कि कोशन बहुत छोटा है आप कहेंगे सर इतनी चीज़े क्यों बता रहे हैं उसको बताने का रीज़ा नहीं है बच्चों कि आपके पास एक ऐसा ही कोशन नहीं आना है किसी दूसरे कोशन में कोई दूसरी चीज भी अगर आपसे पूछ लें तो एक ही कोशन के माद्यम से हम सारी चीज़ों को सीखने का प्रयास कर रहे हैं ठीक है तो जिससे आपको इसस प्रतिशत के बारे में हम जान लेते हैं ठीक और अगर हम इसके बाद बात करें कि हानी क्या होती है ठीक तो हम आनी के बारे में भी जान लेते हैं कि हानी प्रतिशत क्या होती है फिर इसके बाद हम एक चीज़ और जान लेते हैं कि अंकित मूल क्या होता है अंकित मूल क्या कर लेते हैं फर इसके बाद हम समझ लेते हैं घवाई डिसकाउंड क्या होता है नहीं कि बट्टा क्या होता है तो वस यह टम्स हम समझ लेते हैं कहीं इस्तमालों के दूसरे कोश्चनों में तो हमारे हैं लिए आसान हो जाएगा ठीक तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्रेमूल तो आपने कितने में पैन खरीदा 500 रुपे में तो ये जो 500 रुपे हैं ये क्या कहलाता है क्रेमूल कहलाता है मलब किसी बस्तू को खरीदने के लिए आपको जितनी रासी देनी पड़ती है वो रासी क्या कहलाती क्रेमूल मलब किसी बस्तू को खरीदने का जो मूल होता है वो क्रेमूल कहलाता है तो देखे क्रेमूल हमें समझ आ गया ठीक अब हम एक एक एकजामपल भी लेते जा रहें साथ में कि हम पैन कितने का लाए 500 रुपए का ठीक है तो हमने 500 रुपए का कहले लिया एक pen ले लिया अब ये बात तो clear हो गई अब हम घर आए pen से satisfy नहीं है, हमने का यार अच्छा नहीं है pen क्या करें, तो हमने का चलो बेज दो तो हमारे किसी दोस्त ने हमसे बूल दिये कि हमें pen की आवशकता है, ये pen ठीक है, हम चला लेते हैं तो आप हमें दे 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 जिये तो देख केस होता सकते हैं हमारे साथ क्या केस हो सकते हैं, कि जो हम 500 का लाए थे या तो हम उसको कम में बेज दें मान के चलिए, दोस्त अच्छा है और हम भी चारे हैं के pen निकल जा नहीं रखना चारे है तो हम या तो उसको साड़े चार सो में बेज़ दें या फिर उससे बढ़कर बेज़ दें हमने पांच सो पचास में बेज़ दें माई उससे बोलती है कि हम कितने का लाए पांच सो पचास का या तो यह है कि हम अपने जोट बोल दें कि हम 550 का लाए और उसको 550 में दे दें ठीक तो जूट बोलना तो भाई पाप है ठीक तो पाप हमें नहीं करना है फिर भी अपन कर लेते हैं कोशन को समझने के लिए कि हमने 500 का पैन उसको कितने में बता दिया 550 में या फिर हम यह करते कि भाई अपने दोस्ते कोई दिक्कत नहीं है पचास रुपए कम भी मिल जाएंगे तो भी हम काम चला लेंगे तो दो केस बन सकते हैं बच्छो क्या या तो हम 500 वाली चीश को कितने में बेज दें साड़े 400 में या 500 वाली चीश को कितने में बेजते हैं तो आगर मान चलिए हमने 4500 में बेचा तो जो चीश हम 500 में ला यह तो पानसो हम techniques लेकिन उस चीश को हमने क्या किया साड़े चार सो में बेज दिया तो साड़े चार सो मूल क्या है जिस चीज जिस कीमत पर किसी बस्तू को बेचा जाता है जिस कीमत पर किसी बस्तू को बेचा जाता है वो कीमत उसका विक्रे मूल कहलाता है तो हमने पेन कितने में बेचा साड़े चार सो में तो ये भी विक्रेमूल है या फिर हमने अगर साड़े 500 में बेचा होता तो ये भी क्या होता ये भी क्या होता आपका विक्रेमूल होता तो जिस कीमत पर किसी वस्तू को बेचते हैं वो क्या होता है विक्रेमूल अब आते हैं लाव पर तो लाव क्या होता है तो देखिए अगर कम में खरीदें और जादा में बेज़तें तो अगर हम ऐसा बोलें कि आपका विक्रेमूल क्रेमूल से कैसा है जादा है किस से जादा है क्रेमूल से जादा है अगर हम बोलें कि विक्रेमूल क्रेमूल से जादा है तो इसका मतलब हमें क्या होगा लाव होगा तो इस केस में हम मतला हम कम की खरीदें और जादा में बेज दें तो वो क्या कहलाता है लाब कहलाता है अगर हम कम की खरीदें और जादा में बेज दें तब हमें क्या होगा लाब होगा तो अगर हमें 500 का पेज साड़े 500 का पेन साड़े 500 में बेचा होता है तो हमें क्या होता है लाब कैसे नि minus कर दीजे, तो आपके क्या निकल कर आजाएगा? लाब निकल कर आजाएगा. तो अगर हम इस कोजीचन में बात करें हैं है, फान सों का पहना आपने कितने में बेचे बचो, साड़े पान सों में बेचे तो ज्यादा में बेचे, यहीं कि विक्रेमूल क्रेमूल से जादा है तो आपको लाब कितना होगा तो साड़े पांस हमें से 500 को माइनिस कर देंगे तो कितने का लाब हो गया 50 रुपे का लाब हो गया ठीक है यह लाब की बात हो गई चलिए हानी परतिशत और लाब परतिशत पर भी बात में आते हैं पहले हम हानी और समय लेते हैं अधरी अगर हम बोलें कि क्रेमूल कैसा है अगर हम कहते हैं कि क्रेमूल जादा है किस से विक्रेमूल से अगर क्रेमूल विक्रेमूल से जादा है इसका मतलब हमें क्या होगी हानी होगी कहने का मतलब यह है कि जितने में हमने खरीदा उससे कम में यह दी बेज दिया यानि कि क्रेमूल हमारा ज्यादा है विक्रेमूल का में जितने में हमने खरीदा उससे कम में अगर हमने बेज दिया तो हमें क्या होगी हानी होगी तो हानी कैसे निकालते है बच्चों तो हानी निकालने का तरीका क्या है हानी बराबर होती है क्रेमूल जो चीज़ जादा उसमें सही कम बाला माइनस होगा क्रेमूल माइनस विक्रेमूल क्रेमूल माइनस विक्रेमूल तो यह के निकलाएगी आपकी हानी निकलाएगी क्रेमूल माइनस विक्रेमूल तो यह आपकी हानी हो जाएगी तो अगर हम बात करें कि जो 500 का पैन लिया था इस पैन को अगर 450 में बेचें यानि कि क्रमूल जदा था 500 और विक्रमूल कैसा है? कम है जिदि 500 के पैन को आप 450 में बेचते हैं तो बताएंगे आपको कितने की हाने हुई तो आप कहेंगे फिर से सार आपको पचास रुपए की हानी होई क्लियर हो रही बात कितने की हानी होई पचास रुपए की हानी होई तो आप कितना लिख देंगे आपर पचास रुपए की हानी इतनी चीज क्लियर अब हम आते हैं किस पर लाब प्रतिशत पर किस पर आते हैं लाब प्रतिशत पर तो देखिए लाब प्रतिशत कैसे निकाला जाता है तो अगर हम लाब प्रतिशत की बात करें कि लाब प्रतिशत कैसे निकालते हैं तो सबसे पहले आपको इस चीज देखनी है आपर लाब प्रतिशत क्या होता है लाब प्रतिशत बराबर होता है लाब बटे क्रेमूल क्रेमूल इंटू सो देखी किसी भी चीज को परसनेर्ट में बदलने के लिए सो से क्या किया जाता है मल्टिपिलाई किया जाता है तो लाब प्रतिशत बराबर क्या होता है लाब बटे क्रेमूल इंटू तो आपका लाब प्रतिशत कहलाता है तो अब आप देखिए कि लाब प्रतिशत अगर आपको निकाल ला है तो देखिए आपको लाब कितने का हुआ था पचास का और क्रेमूल कितना था 500 और into क्या कर देंगे 100 ठीक तो देखे 50 से ये एक बार कट जाएगा 50 से कितना बार कट जाएगा एक बार कट जाएगा into में क्या है 100 और ये 10 आ जाएगा तो 10 से ये 0 cancel तो कितना आ जाएगा 10 प्रतिशत का लाब निकल आएगा कितने का लाब निकल आया, 10 प्रतिशत का आपके पास लाब निकल कर आ गया, किलियर हो रही बात, यहां से यहां तक कोई भी दिक्कत नहीं, देखिए हम चीजों को समझते जा रहें, जिससे हमें आगे कोई दिक्कत नहीं हो, इससे related कितने भी कोशन मन जाएंगे, आप तुर हानी, हानी बटे क्रैमूल, हानी बटे क्रैमूल, इंटू क्या होता है, 100, हानी इंटू क्रैमूल बटे 100, हानी बटे क्रैमूल इंटू 100, यह होता है आपका हानी प्रतिशत, ठीक है, तो हानी प्रतिशत भी देखिए, सेम निकलता है, कि जो आपकी हानी है, वो भी किस पर निकलती है क्रेमूल पर और जो आप लाटवे वो भी बिकिस पर किया गड़ना कि रहने कि पर की जाती है तो यहां से पृतिस से इस तो पर्सुनेड और प्रती discuss की बात करने हैं कितने की हो रही है 50 की कितने रुपए की हानी हो रही है 50 रुपए की और किस पर हो रही है क्रेमूल कितना है 500 इंटू क्या कर देंगे 100 तो ये भी कितना निकल कर आएगा आपका 10 परतीशत पूरा कैंसिल आउट करो के कितना आएगा 10 परतीशत की क्या हो रही है हानी तो ये भी कितनी हो रही है 10 प्रतिशत की हानी हो रही है तो इस परकार देखिए आपको हानी प्रतिशत और लाब प्रतिशत दोनों में एक चीज़ याद रखनी है कि दोनों किस पर निकाले जाते हैं करे मूल पर हानी प्रतिशत और लाब प्रतिशत दोनों किस पर निकाले जाते हैं करे मूल पर इतनी मार्केट में कोई चीज पर्चेस करने जाते हैं, कोई company का brand का आइटम आप लेते हैं, तो आपने देखा होगा उस पर एक mark किया हुआ price होता है, मलब एक price उस पर लिखा हुआ रहता है, तो हम देख लेते हैं कि इतने गाफर हम देख लेते हैं उस पर डिसकाउंट है कि नहीं है किसी पर कुछ 200 रुपए प्राइज लिखा है तो वही उसका प्राइज क्या कहलाता है मार्क प्राइज कहलाता है अब मार्क प्राइज पर क्या होता है discount दिये जाता है mark price पर discount देने के बाद क्या मिलता है विक्रे मूल लेकिन वो विक्रे मूल दुकानदार का विक्रे मूल होता है ठीक है चलिए तो अंकित मूल समझ में आ गया क्या होता है किसी चीज पर जो price लिखा होता है वो क्या कहलाता है आपका discount दिये जाएगा वो क्या कहलाता है बट्टा जिसमें समझ लिते हैं कि हमारे पास Angit Mool 100 रुपे है कितना है 100 रुपे हमारे पास क्या है Angit Mool है अब हम discount कितने का दे रहे बट्टा दे रहे मान के चलिए 10% का कितने का बटता देए-10% का? तो 100 का 10% निकालकर आप इसको बेचोहई तो कितनے में निकलेगी? बίक़ेगी है 90 रुपयं में 100 का 10% निकालोगे तो कितना ऐगा 10 और 10 आप किसमें से माइनिस करतो होगे? 100 में से, तो कितने में बेचोहई? यानि कि जिस चीज़ पर 100 रुपे लिखे हुए थे उस पर 10% का अधि डिस्कॉंट मिलना इसका मतलब क्या वो 90 रुपे में जाएगी कितने में जाएगी वो 90 रुपे में जाएगी ठीक है तो 90 रुपे क्या हो गया आपर 90 रुपे दुकानदार के लिए क्या हो गया विक्रेमूल हो गया ठीक है और 10 पृतिशत जो है वो बट्टा पृतिशत हो गया अब बट्टा भी देख सकते हैं कि बट्टा क्या हो गया यह हमने बट्टा पृतिशत बता दिया आपको कि बट्टा प्रतिशत क्या होता, ठीकि बट्टा प्रतिशत 10% का लिए, बट्टा प्रतिशत भी जानेंगे, हम कैसे निकालते हैं, तो अगर हम बट्टे की बात करें इस question में, कि 100 रुपे की चीज़ पर आपने 10% को यदि बट्टा दिया, तो बट्टा कितना दिया आपने, तो बट्टा आपने दिया, 100 रुपे की चीज़ थी, 90 में बेच रहा है, यानि कि बट्टा कितने का दिया, 10 रुपे का, बट्टा प्रतिशत कैसे निकालते हैं, तो इसको और समझें, या discount percent इसको बोलते हैं, तो discount, percent और समझने क्या होता है, discount percent होता है, आपका discount यानि कि बट्टा, या आप लिख सकते हैं, बट्टा, बट्टे, मार्क प्राइज, यानि कि MP, यानि कि अंकित मूल, इन्टू सो, यह आपका discount प्रतिशत होता है, डिस्कॉंट प्रतिशत कैसे निकालते हैं डिस्कॉंट बते मार्क पाई जानी की अंकित मूल इंटू सो तो इस परकार हम डिस्कॉंट प्रतिशत जानी की बट्टा प्रतिशत भी निकाल सकते हैं ये सारी बात हमें समझ में आगी अब अपने कोशन को थोड़ा सा देखें वो कह रहा हैं कि बाबू ने 25 रुपए में एक अलमारी खरी दी और उसे 35 रुपए में बेज दिया हानी है तब लाब प्रतिशत ग्याद करें तो आप बताईए सबसे पहलो तो खरी दी कितने में थी क्या चीज़ खरी दी अलमारी तो अगर हम बात करें बाबू ने अलमारी खरी दी कितने में खरी दी 25 रुपए में तो अलमारी का क्रेमूल कितना दिया आपको तो आपको अलमारी का क्रेमूल कितना दिया तो अगर क्रेमूल की बात करें तो इसको CP बोलते हैं कि cost price क्रेमूल कितना दिया अर्मारी का 25 रुपए बाबु ने कितने में खरीदी 25 रुपए ठीक तो 25 रुपए तो आपको क्या दिया है क्रेमूल इतनी बात clear अब वो बेचा कितने में उसने अर्मारी को तो विख क्रेमूल कितना दिया है विक्रेमूल कितना दिया है आपको तो विक्रेमूल आपको दिया है 3500 रुपे 2500 रुपे की चीज़ को कितने में बेच रहे है 3500 रुपे में बेच रहे है तो आप बताईए 2500 जादा होते हैं कि 3500 जादा होते है तो हमारा विक्रेमूल क्रेमूल से कैसा है क्या होता है इस case में हमेशा क्या होता है लाब होता है क्या होता है लाब होता है तो लाब प्रतिशत कैसे निकालते है तो लाब प्रतिशत बराबर होता है लाब बटे क्या कर देंगे क्रेमूल इंटू क्या कर देंगे 100 तो इस परकार से हम क्या कर सकते हैं लाब प्रतिशत न टो लाब कैसे निकलता है, भ cycling of 바로 by kramul minus kramul, अगर हम ग kmul मेंसे क्या minus कर देते हैं, kramul को minus कर देते हैं to के निकलेगा, láb निकलाएगा, ग वि خै निकला देते हैं तो अब देखे, lab कैसे निकला लेगा तो अब देचे निकलेगा, 라ब कैसे निकलेगा, pap laughing, शूऐ और climate क्तना है पचीस सो तो बिक्रेमूल मैंसे क्रेमूल माइनस करते हैं चलिए 35 मैंसे 25 सो गया कितना है एक हजार यानि कि लाब कितने का हुआ एक हजार का तो अब अगर लाब एक हजार का हुआ तो लाब परतीसत कैसे निकलेगा तो लाब परतीसद निकालने के लिए हम क्या करेंगे लाब बटे क्रैमूल क्रैमूल कितना है 25,100 इंटू क्या कर देंगे 100 क्लियर इतनी बात ठीक अब देखें यहाँ 2,0 से 2,0 कैंसल हो जाएगा 25,100 यानि कि 1,0 बचा यह तो लगा दिया तो कितने का लाब हुआ लाब परतीसद आप आया 40 परतीसद तो 40 परतीसद का क्या हुआ लाब हुआ तो अब देखें आपका कौन सा option answer दिया है option D option D आपका क्या हो जाएगा बच्चो answer हो जाएगा clear तो आमने बहुत सारी चीज़ें यहां सीख ली है आप ध्यान रखता है इस सारी चीजें मतलब एक वरी किसे आपने पूरा सार कर लिया अब इसे related कोई भी question मनेगा तो आपको समस्या नहीं जाएगी चलिए अगला question देखते हैं बच्चो देखें अगले question के अगर बात करें तो next question क्या है question number 8 यदि जॉन की बिल्ली एक सब्ता में 1106 ग्राम कितना जॉन की बिल्ली एक सब्ता में 1106 ग्राम क्या करती है यदि जॉन की बिल्ली एक सब्ता में 1106 ग्राम भोजन खाती है तो एक दिन में हुए कितना भोजन खाती है बही आप बताईए 7 दिन एक सब्ता मतलब क्या होता है साथ दिन अगर जोन की बिल्ली की बात कर रहे हैं तो एक सब्ता की बात कर रहे हैं कितना एक सब्ता हमें जोन की बिल्ली कितना एक सब्ता हमें कितना बोजन खाती है तो यहाँ पर लिखा है भाई ग्यारा सो छे कितना बोजन खाती है ग्यारा सो छे ग्राम कितना बोजन खाती है ग्यारा सो छे ग्राम ठीक है ग्यारा सो छे ग्राम बोजन खाती है एक सब्ता में तो एक सब्ता में कितने दिन होते हैं भाई एक सब्ता में आप जानते हैं साथ दिन होते हैं सब्कितना बोजन चाहए है एक सफथ में कितने दिन होते हैं साथ दिन में अगर हम बात करें कितना बोजन खाती है वह 106 ग्राम कितना वोजन करती या ग्यारा सो छे ग्राम एक सप्ता में कितना वुजिन काती है ग्यारा सो छे एक साथ दिन होते हैं एक सप्ता में एक सप्ता में मतलब कितना साथ दिन होते हैं तो साथ दिन में कितना वुजिन काती है ग्यारा सो छे ग्राम तो अगर हमें एक दिन में निकालना है तो एक दिन के भाग देदेंगे, आपका आंसर आ जाएगा, चलिए देख लेते हैं, तो यहाँ काटते परें, साथ इकम, साथ, साथ इकम कितना हो जाएगा, साथ, ठीके चार बचेगा, बोजन खाएगी एक दिन में, तो कौन सा option हो गया, option D, clear हो रही बात, क्या clear है सारी बाते देखे, इन्होंने बोला कि, John नाम का एक लड़का है, उसकी बिल्ली जो है, वो एक सब्ता में अगर उसने calculate किया, बेट के साब से अगर वो क्या देता है, उसको बोजन देता है, तो आप से क्या पूछा गया है, आप से पूछा गया है, बताइए वो एक दिन में कितना खाएगी, तो आप जानते हैं, एक सब्ता में 1106 खाती है, तो एक सब्ता में 7 दिन होते हैं, मतलब 7 दिन में कितना खाती है, 1106 गराम खाती है, एक दिन में कितना खाएगी, तो 1106 में हम से भाग लगा दिया तो साथ ही कम साथ हो गया ठीक है और पांच बार बाग गया एक सो अंठावन गिराम इतना वोजन खाती एक सो अंठावन गिराम तो यह आपका आंसर हो गया यहीं कि 158 ग्राम खाती है वो कितना एक सब्ताम है क्लियर होरी बात यहां से यहां तक कोई दिक्कत बिल्कुल भी नहीं चलिए तो अब नेक्ट कोशन देखते हैं कि अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कोशन नमबर 9 वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ग्याद करें जो 6,7 एबं 15 प्रतेक से विभाज है चार ओप्शन आ क्या बोलते हैं इसको हम पर्फेक्ट स्क्वार तो पर्फेक्ट स्क्वार नमबर चाहिए हमें तो अगर हम बात करें बर्ग संख्या नहीं कि हमें पर्फेक्ट स्क्वार चाहिए तो अगर पर्फेक्ट स्क्वार की बात करें तो कौनसी संख्या पर्फेक्ट स्क्वार होत गर हम सूला के वर्ग मुझ की बात करें, तो कितना चार आता है, तो ये सब ही क्या है आपकी वर्ग संक्या होती है, तो अब इनों ने क्या कोशन दिया, कि वह सबसे छोटी वर्ग संक्या ग्याद करें, मतलब जो चार आप्शन आपके पास हैं, उनमें से आपको क्या करना है एक बर्ग संक्या ज्यात करने है साथ ही आपको वो condition भी दे रखी है कि वो 6 से भी, 7 से भी और 15 से भी विवाज जो तो देखें सबसे अच्छा तरीका इसका क्या है कोशन का कि अगर इनों बोला है कि वो संक्या 6 से 7 से और 15 से इन मैंसे प्रतिक से विवाज जो साथ में बर्ग संक्या है तो या तो आपको पता होना चीग कि बर्ग संक्या होती कि मतलब इसका बर्ग मुन निकाल सके तो इंडिविजली सबसे पहले आप क्या करना 6 से, 7 से और 15 से भाग देके देख लेना आप सबसे पहले आप्शन में क्या करें जैसे पहला आप्शन हम लेते हैं 22,560 अब इसमें आप क्या करों पहले 6 से भाग लगा दो अगर 6 से भाग चला जाता है तो यह हमारी वर्ग संक्या हो सकती है फिर हम 7 से और 15 से भाग देके देख लें एक तरीका यह है कि हम आप्शन से उठाएं चीजों को तो देखें कि 6 की विवास्ता का नियम देख लेते हैं 6 की विवास्ता का नियम क्या होता है अगर इसमें 3 से और 2 से 2-9 से भाग चला जाए तो चुकि इसके एक आई का है बच्चों 0 है तो इसमें 2 से तो 100 परशन भाग जाएगा अब 3 की विवास्ता का नियम क्या होता है तो हम यह 3 के मल्टिपल देखें कि कौन कौन से तो देखें तीन के मल्टिपल एक 6 हो गया 5 और 4 कितना हो जाएगा यह 2 और 5 और 9 तो यह 3 से भी भाग जा रहा है तो साथ से भाग देते हैं तो साथ एकम साथिया एक्कीस हो जाएगा साथिया एक्कीस तो यह तो आपका होगे साथिया एक्कीस और इसके बाद देखिए एक बचेगा तो साथ दूनी चौधा अब एक बचेगा तो सोला हो जाएगा भाग नहीं जाएगा तो साथ से भाग नहीं जारा यानि कि ये ना पूर्णवर्ग संख्या हो सकती ना वो संख्या हो सकती अगर ये पूर्णवर्ग है भी तो ये वो संख्या नहीं है जो हमें चाहिए क्योंकि कोश्चन में बोला है कि वो संख्या ग्याद करें जो पंदरा से भाग जाता हो तो छैसे तो भाग जा रहा था लेकिन साथ से नहीं जा रहा तो यहीं यह ccancel हो गया तो हमारा पहला आप्षिन तो आट गया ठीक पहला ऑप्षिन अमने आटा दिया दूसरा ऑप्षिन देते हैं 630 तो 630 जो संख्या देखिए इसमें 6 से भाग चल जाएगा और पंद्रा से भी भाग चला जाएगा लिकिन ये पूर्ण वर्ग संख्यान नहीं है क्योंकि 630 को अगर आप लिखोगे 360 इंटू 10 और इसका क्या निकालने जाओगे वर्गमूल निकालने जाओगे तो यह 9-7 3-6 होता है और यह 10 को आप तोड़े को 5 इंटू 2 के रूप में तो अब आप बताएगे 9 का वर्गमूल तो भार आजाएगा बाकी सब्तों अंदर रहेगा तो यह भी ऑप्शन आपका आंसर नहीं हो शकता तो ऑप्शन भी भी अट गया तो अब हम बात करते हैं अगले ऑप् इंटू 100 तो पहले तुमने यह चेक कर लिया कि यह पूर्ण वर्ग है कि नहीं क्योंकि तुरंट दिख रहा था मैं जुछी चीज जानकरी उसका हम इस्तमाल कर सकते है ठीक है तो देखिए बच्चों यहाँ पर क्या आगे 440 है यह तो आगे 21 और भार कितना आगया 10 तो य लिकें कंडिशन क्या है कि वहाई इसमें 6 से 7 से और 15 से भाग जाना चाहिए तो देखिए 6 से भाग के लिए आप क्या करेंगे 2 की विवास्ता करियां और 3 की विवास्ता करियां चेक करेंगे तो इसमें 2 से भाग जा रहा है क्योंकि एक आई कांग क्या है सून है अब 3 से बाग देंगे तो चार दूनी आठ और एक नो तीन से भी भाग जा रहा है तो साथ से भाग देकर देखिए तो साथ चिंगा 42 अब हम क्या करेंगे 44,100 हमें किस से भाग देंगे बच्चो साथ से भाग देंगे तो साथ से आपने भाग दिये तो कितना हो गया साच्छींगा ब्यालीस दो बचेगा साती है एक्कीस बिल्कुल कड़ के असास से ठीक इसके बाद हम किससे पंदरा से भाग देंगे तो पंदरा ती पैतालीस हो गता है तो पंदरा दूनी तीस करेंगे पंद्रा दूनी 30 करेंगे तो कितना बचेगा आपके बाद 14 तो यह कितना हो जाएगा 141 तो पंद्रा दूनी 30 किया 141 बचा तो इसको आप कितने बार भाग देंगे इसको आप देंगे 15 साथन में 150 15 नम्मा 135 15 नम्मा 135 तो कितना बचेगा 6 बचेगा तो 60 हो जाएगा फंक पंद्रा से भी तो देगे पूर बर संख्या तो यहीit साथ मे उसमें 6-7 से भी भाग जा रहा है किस से भाग जा रहा है 6-7 से भी भाग जा रहा है तो यह आपका आंसर हो सकता है ठीक है लेकिन बात कर रहे हैं यह वो ले सबसे छोटी बर्ग संक्या बतानी है क्योंकि सबसे छोटी तो इसमें यह थी ऑप्शन में कट गई 22,560 वो भी कट गया 44,100 और अगली संक्या जो है वो आपकी कितनी एकाई, दाही, सेकड़ा, हजार, दस जाल लाग ठीक है 3,96,900 तो अगर यह पूर्ण वर्ग हो भी जाएगी लेकिन आपको यह आंसर नहीं होगा क्योंकि चार में से आपको सबसे छोटी बतानी है तो इन में फिर आपका आंसर क्या होगा क्लियर और अगर आप चाहें तो चैक भी कर सकतें भाई जो आपको संक्या दिये तो इसको आप किस तरी किस तो लेंगे 49,79 को चलिए तो किस से बाग देते हैं 3 से देखते हैं किस का वर्ग बन रहा है कि नहीं 3 एकम 3,3 का 9,3 दो नीचे,3 दो नीचे,3 दो नहीं तो यह बर्ग मूल निकल आएगा इसका तो यह perfect square तो है तो यह आपका 21 into 3 into कितना वह जाएगा 10 21 to 36, कितना जाएगा 630 तो यह 630 का क्या है वर्ग है कौन सी वाली संक्या 3,9,6,9,00 यह किस का वर्ग है 630 का वर्ग है तो यह पूर्ण वर्ग संक्या तो है पर आपको यह और चेक करनी है कि 6,7 और 15 से भाग जा रहा है तो देखिए 636, 3 बचेगा 636, 6 एकम 6, 3 बचेगा 635, 6 से भाग जा रहा है 7 से भाग देखिए 735, कितना वज जाएगा 4, 46 हो जाएगा, 746, 42, कितना वज जाएगा देखिए 735, 4 बचेगा 6, 46 हो गया, 7, 42, 4 बचेगा, 49, 49 से भी भाग जा रहा 15 से भाग देखिए तो 15, 2, 30, 15, 6 बचेगा, 15, 4, 60, 15, 16, 15, 15 से भी भाग जा रहा मतलब यह दोनों ही आपके आंसर हो सकते हैं, ठीक है दोनों ही आपके आंसर हैं, दोनों ही कंडिशन हो साटिस्वाई गर रहा हैं मतलब यह दोनों पूर्ण वर्ण संख्या हैं कौन कौन सी तो अगर हम बात करें, 44,100 यह आपकी पूर्ण वर्ण संख्या है और 3,96,9900 यह भी आपकी क्या है पूर्ण वर्ण संख्या है और दोनों मैं क्या है दोनों मैं कंडिशन भी सैटिस्फाइ रही कौन सी छे से, सात से और पंद्रा से भाग जा रहा है तो अभी हमने आपको क्या बता है उन्होंने पूछा सबसे छोटी तो अगर इन चार में से दो option तो अट गए ते दो में आप सबसे छोटी कौन सी होगी तो 44,100 आपका answer हो जाएगा तो फिर आपका answer D नहीं होगा condition दोनों पर satisfy हो रही है ठीकिन answer आपका क्या रहेगा C रहेगा clear तो देखिए कितने आसानी समने चीजों को पर लिया अब अगर आप इसको traditionally करना चाह रहे हैं वो कह रहे हैं कि भाई सबसे छोटी वर्ग संख्या ग्याद करें जो 6,7 एवं 15 प्रतेक से विवाज़त होती हो तो अब आप बताईए कि अगर हम आपसे बूलें कि कोई संख्या 2,3 तता 5 प्रतेक से विवाज़त होती हो और वो पूर्ण वर्ग हो उसकी बात अब हम करते हैं हमें क्या दिया है हमें देखनी है वो संख्या जो 6,7 और 15 से विवाज़त होती हो और 7 में क्या पूर्ण वर्ग है तो अब हम निकालना सीखते हैं इसको कैसे क तो आप बताईए हम पहले बात करते हैं कि वो संख्या निकालें जो 3, 2 और 5 इन 3 संख्याओं से पूरता विवाज़तों और साथ में पूर्ण वर्गों इस केस में हम क्या करेंगे हम 2, 3 तथा किसका 5 का क्या करेंगे LCM लेंगे क्या करेंगे LCM लेंगे तो 5, 3, 15 दूनी 30 हो जाएगा LCM कितना आया 30 तो अब वो संख्या मिल गई हमें क्या 30 कौन सी मिल गई वो वाली संख्या मिल गई जो 2 से 3 से और 5 से विवाज़तों गी लेगिन 30 क्या पूर्ण वर्ण संख्या है बिलकुल नहीं है तो अब आपको क्या करना पड़ेगा 30 के अवाज गुलंखन देखने पड़ेंगे तो 2 से 15 बार आपको पता यही आएगा अभी 3 से 5 बार और 5 से 1 बार तो यह आमें वो संख्या तो मिल गई वाली कौन सी 30 मिल गई कि जो 2 से 3 से और 5 से विवाज़त है लेकिन यह पूर्ण वर्ण नहीं है तो अगर आप 30 में किस से गुणा कर दें 30 से गुणा कर दें तो कितना जाएगा 900 तो 900 वो संख्या होगी जो 2 से 3 से और 5 से विवाज़त पी होगी और 7 में क्या है पूर्ण वर्ण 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 निकालते तो बच्चों कितना आता है 30 आता है क्लियर होगी बात तो यह तरीका है करने का यह तरीका है करने का तो यह ट्रेडिशनली अपको अपको अच्छे तो आप इससे भी कर सकते हैं अब उपने कोशन पर आते हैं कोशन हमें क्या दिया था कि 6 7 और 15 से विवाजित हो और 7 में पूर्ण वर संक्या हो तो हम क्या करेंगे अब हम देखेंगे कि आपर 6,7 तथा किसका 15 का एलजीम क्या है 15 का एलजीम देखते हैं कितना आजाएगा देखो 15 अगर हम एलजीम मानने तो 15 के अंदर क्या आगया आपका 3 आ गया 35 15 दो नहीं आया तो 15 दूनी 30 और 30 साथ 210 हो गया कितना हो गया 210 210 वो संक्या है जो इन तीनों से बभाजित होग गया तो 16 अगर यह पूर्ण वर्ण बनाना पड़ेगा तो आप क्या करोगे इसके अब आज बनकर करोगे दो से दो एकम दो जिरो दो पान्ट दस अब किससे कट्रा यह 3 से बी कट्रा पांट से तो 3 से काट दीजिए 3 तेर का नो तेपंचे 15 पogeneous क si कट्रा 5 से कट्रा तो यह 5 से कटेगा 5 ते 35 फिरे किससे कट्रा 7 एकम 7 अब आप देखे पूर्ण बढर बनाने के लिए आपको तो एक 5 यो लगा दिया जोड़ा बनाने तो एक 7 लगा दिया finally मतलब आपने क्या किया 210 से ही गुणा किया भई आप करेंगे 7 बना 35 35 दिया कितना हो जाएगा आपका 105 दूनी कितना हो जाएगा आपका 210 तो आप finally क्या करें 210 से ही गुणा कर रहें और साथ में क्या है पूर वर संग्या तो आपको बता है 21 इंटू किस कितना होता है 400 41 इंटू किस कितना होता है 400 41 और 2 0 यह लगा दीजिए तो कितना आगे आपका अंसर 44100 और यही हमने किस से देखा option की सायता से भी देखा लेकिन option में बहुत अच्छी चीज थी कि हमारे पास दो ऐसे option मिल गए थे ठीक है लेकिन हमने क्या पूछा है सबसे छोटी पूछी थी option में देखी है अपनको दो option मिल गए थे एक तो हमारा C भी ऐसा संख्या है जो पूण वर्ग है और D भी हमारी ऐसी संख्या है जो पूण वर्ग है और साथ में यह 6, 7 और 15 से भी बभाजित हो रही है तो हमें पूण वर्ग संख्या भी मिल गए और साथ में 6, 7 और 15 से भी बभाजित हो रही है लेकिन आपको question में दिया था सबसे छोटी, इन दोनों में छोटी कौन सी है, तो 44,100 आपका answer हो गया, clear, traditional ही भी आपने समझ लिया बच्चों, तो I think आप उनको कोई दिक्कर नहीं चली, तो next question लेखते है, Mary ने 80 रुपे प्रती किलो squid बेच कर, दिन के अंत में 960 अर्जित किय कितने रुपे अर्जित किये, 960 रुपे 28 किये, Mary ने कितने 80 रुपे प्रती कुलो squid बेच कर, ठीक है, अब उसने बोला उसने कितनी किलोगराम squid बेचे, ठीक है, अब आप से पूछा गया है कितने किलोगराम squid बेचे, आप बताईए, अगर आप कोई चीज, 2 रुपे, कित साट रुपए की कितने रुपए की कमाई की साट रुपए की तो आप बताईए आपने कितना किलो ग्राम बेचा अगर आपसे कोशन किया जाए कि आपने कितना किलो ग्राम बेचा तो आप कैसे निकालेगे वह आप कोई चीज कितने की बेच रहे दो रुपए की एक किलो और आपने दिन भण में सब बेच दी या जो भी आपके पास फ़येटी दी आपने बेच दी ऑर आपने कितने से कमाई शाट रुपे गवाए तो अब आप से पूछ सकते हैं आपने कितना किलो बेचा होगा तो आप बता सकतें बहुत आसानी जए कि आपको पता है कि एक केमत आप कमाना चाहते हैं तो एक रुपए के लिए आपको कितना बेचना बढ़ेगा एक बटे दो यानि कि आदा किलोग्राम बेचना बढ़ेगा तो एक रुपए में कितना आएगा आदा किलोग्राम तो अब आप बताईए आपने कितने कमाए 60 रुपए तो दुनों तरफ 60 से multiply कर दें तो 60 रुपए अगर आपने कम आए तो 60 रुपए कमाने में आप देखिए 60 से multiply करेंगे एक बटे 2 को तो कितना हो जाएगा 30 यानि कि आपने दिनवर में कितना 30 kg बेचा यह तो इस question की बात हो गए यहां से conclusion समझेए यहां पर हमने दो तरीकों का इस्तिमाल किया एक तो एक एक नियम लगाया क्या लगाया एक एक नियम एक एक नियम का मतलब क्या है हमने पहले एक किलोग्राम की कीमत निकाली हमने देखा एक किलोग्राम की कीमत कितनी है दो रुपए तो एक रुपए में कितना बिचेगा एक रुपए में आदा किलोग्राम बिचेगा तो 60 रुपए में कितना बिचेगा तो 30 किलोग्राम तो यह हमारा आंसर आ गया 30 किलोग्राम लेकिन वो कोशन है जो अपने आपको समझाने के लिए बताया अब यह अपने वा कीमत को एक किलोग्राम की कीमत से भाग दे के आंसा निकाला कि नहीं तो पस यह हमें कोशन में करना है कोशन पर आगर आते हैं तो उन्हों उन्हों बोला कि प्रति किलोग्राम कीमत कितनी है तो 80 रुपे प्रति किलोग्राम कीमत है कितनी कीमत है 80 रुपे प्रति किलोग्राम क कीमत से भाग दिया तो हमारा आंसर आ गया था तो इस कोश्चन में में ऐसा ही करेंगे कि कुल कीमत कितनी है 960 कुल कीमत कितनी है 960 और उसको इससे भाग देगे प्रदी किलोग्राम कीमत से तो क्या निकलाएगा क्या पूछा उसने कितने किलोग्राम बेचा तो किलोग्राम उसने दुनबर में कितना बेचा, 12 kg, क्लियर है, तो आपका आंसर क्या आ गया, 12 kg, यह आपका आंसर हो गया भी, चलिए, यह आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, भी 12 kg, ठीक, चलिए अगला कोशन देखते वच्चों, अगला कोशन क्या पूशा क्या था, कोशन नमबर 11, निम और इस paper में भी आपके पास same question आया है यह बोला है कि संतुष्ट नहीं है मतलब इस बिंदू से संतुष्ट नहीं है का मतलब क्या है कि वो समीकन इस बिंदू से होकर गुजरती नहीं है यह हम ऐसा कह सकते हैं कि यह बिंदू समीकन पर स्थापित नहीं है अगर कोई बिंदू से कोई समीकन होकर गुजरती है तो उस बिंदू के जो मान है उस समीकन को क्या करते हैं संतुष्ट करते हैं यह बर हम ऐसे कहें कि कि किसी अगर समीकन पर कोई बिंदू इस्थित है तो मतलब उस बिंदू के मान उस समीकन को संतुष्ट करेंगे अब मान की बात करें तो y की value कितनी है 8 है तो अब हमें यह कहरें कि संतुष नहीं करता है तो हमें क्या करना पड़ेगा equation में मान रखके देखना पड़ेगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्छों पहला समीकर्ण जो हमें दिया है पहला option अपना वो ले लेंगे हमें पहला option दिया है 2x plus 3y 2x plus 3y बराबर कितना दिया 16 यानि कि अगर हम x और y का मान जो हमारे पास है minus 4 और 8 पहली समीकर्ण में यदि रखते हैं और हमें क्या मिल जाता है 16 मिल जाता है minus का 4 plus 3 इंटो क्या कर देंगे 8 बराबर में कितना 16 चलिए देखते हैं तो यह आपका कितना माइनश का 6 और यह कितना हजाएगा बच्छो आपका 8 टीया 24 बराबर में कितना 16 देखे 24 मेंसे अगरी आप 8 बाचे है 16 पिलस का, 16 बराबर 16, यानि कि पहला तो आपका आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ये संतुष्ट कर गया, 16 बराबर 16 आगे मतलब बिंदू ने समीकन को संतुष्ट कर दिया, अब संतुष्ट कर दिया मतलब ये बिंदू इस समीकन पर, इस समीकन इस बिंदू से होकर गुजरती है, अब बाते हैं option b पर तो option b की अगर बात करें बच्चों तो देखी क्या दिया है 3x plus 2y बरावर में कितना है 4 चली तो रखते हैं यहाँ पर 3 x की value कितनी minus का 4 plus 2 into y की value कितनी बच्चों 8 इसकल 2 में कितना दिया 4 तो देखी कितना हो जाएगा minus का 12 और यह आपको कितना हो जाएगा 16 plus का और बरावर में कितना है 4 तो 16 में से 12 जाएगा क्या बच्चेगा 4 4 बरावर 4 तो दूसरे समीकन को भी क्या कर रहे है option b को भी क्या कर रहे है विंदू संतुष कर रहे है तो b भी आपको option नहीं हो सकता अब हम बात करें तो किसकी c की बात करते है तो c option देखे आपको क्या दिया x plus 2 by और इसकल 2 में कितना दिया 12 तो x की value कितनी है minus का 4 plus 2 into y की value कितनी है 8 बरावर में कितना है 12 तो अभी आप देखिए क्या आगे आपका यहाँ पर minus का 4 और यह कितना हो जाएगा 16 और बरावर में कितना है 12 अब आप बताइए कि 16 में से 4 जाएगा minus का तो plus का 12 बचेगा तो देखिए plus का 12 बरावर किसके 12 के तो यह तीसरे equation को भी क्या कर रहे यह संतुष कर रही है यहनिकि हमने देखा कि पहला दूसरा और तीसरा तीनों हमारे answer नहीं है तो अब 4 बचे थे चार ते option ही थे अब उसमें से 3 हमारे नहीं है तो कौन सा चौता ही answer होगा चौता ही answer होगा चली देख लिए ते संतुष तो नहीं कर रहा है तो देखें चौती समी कर आपके पास है D option क्या दिया है 3X minus Y is equal to 20 X की value कितनी है minus का 4 Y की value कितनी है 8 is equal to में क्या दिया है 20 ठीक इतनी चीज़ के लिए है चली अब देखें कितना हो जाएगा minus का 12 minus का 8 बराबर कितना 20 तो यह कितना है minus का 20 बराबर 20 तो बता है minus का 20 का भी बराबर होता है 20 के बिल्कुल भी नहीं होता है तो यही संतुष्ट नहीं कर रहा है यानि कि यह हमारा answer है क्योंकि आप से पूछा गया था जो संतुष्ट नहीं है कौन से समीकरन संतुष्ट नहीं है बिंदू से तो भाई option D आपका answer हो गया, clear तो आपको के बहले इतनी सी चीज़ करनी है कि जो बिंदू के निर्देशांक है, X और Y की जो value है, पहला value जो किती है, X की होती है, दूसरी value किस की होती है Y की, ये चीज़ आपको ध्यान रखती है और ये values आपको क्या करना है, put करना है आपको समय करना है, clear